आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वही पुराना गोंद के पैक को अलग तरीके से आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे कि आपके स्किन के झाइयों के प्रॉब्लम को भी ये दूर करेगा और स्किन को एकदम चमकदार बनाएगा। उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए हुए थे कि झाइयों के प्रॉब्लम को ये दूर करता है क्या। तो फ्रेंड्स, वो वाला जो वीडियो था उसमें आपके स्किन को ये टाइट करता है और इस वीडियो में आपके स्किन को टाइट करने के साथ साथ आपके स्किन को चमकदार भी बनाएगा और पुराने से पुराने झाइयों के प्रॉब्लम और पिंपल्स के दाग को भी ये ख़त्म करेगा। तो फ्रेंड्स, उस वीडियो को जितना आप लोगों ने पसंद किया है, इस वीडियो को भी आप लोग उसी तरीके से पसंद करना और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ये भी बहुत ही अमेजिंग सा रेमेडी है जो आपके स्किन को जितने भी प्रॉब्लम है, जैसे कि बहुत सारे होते क्या है कि हम लोग धूप में बैठते हैं तो सन टैन की प्रॉब्लम हो जाती है, चेहरा काला हो जाता है, तो उन सारे चीज़ों को ये दूर करेगा। जो जो भी चीज़ मैं इसमें डाली हूँ उन सारे चीज़ों को ये ख़त्म करता है। जो इसे इस्तेमाल करने का तरीका भी थोड़ा अलग है। इसे इस्तेमाल करके आपको क्या करना है कि पूरे फेस पे लगा लेना है और लगाने के बाद आपको लेट जाना है, क्योंकि लेटने से ही आपके स्किन टाइट बनेंगे और अगर आप बैठे रहेंगे तो ये नीचे लटक जाएगा और लटकने के बाद क्या होता है ना कि, कि स्किन लटकने के बाद फिर जल्दी से टाइट नहीं होता है, तो इसलिए आप लेट जाएंगे तो क्या होगा कि पूरा फेस एक जैसा बना रहेगा। और बाद में इसे गीले से तौलिए से गीला कर लेना है, उसके बाद ही बेड से उठना है या कुर्सी से उठना है। आप जिस भी तरीके से अपने फेस पे इस्तेमाल करें, या तो कुर्सी पे लेट के या बेड पे लेट के। तो इस पैक को बनाने से पहले मैंने आप लोगों को ये तरीका बताया है और ये अमेजिंग सा रेमेडी आप लोगों को कैसे बनाना है, चलिए मैं पहले वो बता देती हूँ। और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है। फ्रेंड्स, मैं हमेशा बोलती हूँ कि like please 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 like कर दिया कीजिए। तो ये है गोंद का लिक्विड जो मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ और ये रात भर भिगोने के बाद इस तरीके से हो गया था। मैंने बताया ना कि जितना भी, जितना गोंद आपको लेना है उससे डबल पानी आपको डालना है, इस तरीके का तभी आपका लिक्विड बनेगा। तो ये त, ये गोंद हो गया। ये देखिए, ये मैं इस तरीके से बना रखती हूँ बोतल में करके, और जब भी इस्तेमाल करना होता है तो मैं थोड़ा सा भिगो देती हूँ और ये दो घंटे में एकदम लिक्विड बन जाता है। तो इस तरीके से मैं बना करके रख लेती हूँ। और मैंने रात में इसे दिया था क्योंकि मुझे सुबह वीडियो बनाना था, इसलिए मैंने रात में डाला था। अगर आपको दिन में इस्तेमाल करना है तो आप सुबह दे देंगे और दोपहर में आपका इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैं ली हूँ टमाटर का जूस। टमाटर का जूस सबसे अच्छा होता है हमारे स्किन के झाइयों को दूर करने के लिए, क्योंकि टमाटर में ऐसा एक विटामिन सी तो होता ही है और इसमें एक ऐसा विटामिन्स होता है, ऐसा चीज़ होता है जो आपके स्किन के झाइयों को दूर करता है और फेयर भी करता है। टमाटर बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए। उसके बाद मैं डाली हूँ नींबू। नींबू भी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन नींबू सबको सूट नहीं करता है, इसलिए नींबू अगर आपको सूट ना करे तो आप इसमें ऑरेंज जूस डाल सकते हैं। नींबू भी हमारे स्किन को फेयर करता है। उसके बाद मैं डाली हूँ इसमें विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाता है और मॉइस्चराइज करता है और दाग धब्बे को दूर करता है और रिंकल्स को भी दूर करता है। तो इसलिए मैं एक विटामिन ई कैप्सूल इसमें डाली हूँ। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें एक और ऐसा चीज़ जो आपके पुराने ज़माने में इस्तेमाल होता था और उस समय लोग इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते थे और इसी तरीके से अपने फेस को सुंदर बना करके रखते थे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ चने का बेसन, जो चना का सत्तू कहते हैं या बेसन कहते हैं, उस बेसन को आपको लेना है, सत्तू नहीं लेना है। और इसे एक चम्मच ही मैं इसमें ली हूँ क्योंकि मैं अपने अभी फेस के लिए बना रही हूँ और अभी ही इस्तेमाल करूँगी और इसे रखना नहीं है मुझे। तो जब भी आप ये सब बनाए ना तो ज़्यादा स्टोर करके रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप ज़्यादा स्टोर करके अगर रखेंगे तो वो ज़्यादा ख़राब हो जाता है, क्योंकि ये इसमें कच्चा चीज़ मिला हुआ रहता है, इसलिए जल्दी ख़राब हो जाता है। फ्रिज में भी आपको रखना नहीं चाहिए। अगर आप दो तीन दिन के लिए बना के रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। उसके बाद ये वाला जो गोंद का लिक्विड है उसमें इसमें डाल करके अच्छे से इसका पेस्ट बना लूँगी और पेस्ट बनाने के बाद अपने फेस पे इसे लगाने का तरीका मैंने बता दिया है, तो इसे लगा लेना है और लगाने के बाद सूखने देना है। सूखने के बाद मैं आपको गीला तौलिया, गीला गीला तौलिया से आपको फेस को गीला कर लेना है। उसके बाद बेड से उठना है और उसके बाद मैं आपको बता देती हूँ कि कोई भी मॉइस्चराइज़र आप जो भी इस्तेमाल करते हैं वो अपने फेस पे ज़रूर लगा लीजिए। लगाने के बाद ही आप फे बाहर निकलिए। अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो धूप में जा रहे हैं तो उसमें एलोवेरा जेल ज़रूर लगाइए या सन सन प्रोटेक्शन ज़रूर लगाइए। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you. मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye bye.